भारत का संविधान दुनिया का सबसे बड़े संविधान में से एक है और भारत के संविधान ने भारत के महान स्वतंतरता संग्राम सेनानियों संविधान विदों और विशिशक्यों के अनुसार जिस संविधान को अपने देश में लागू किया पिशले चवत्तर वर्सों से या भारत के अंदर जाते महत संप्रदाय छेत्र या नितनाम अवरोधों को पूरी तरह समाप्त करते वे अपनी कसोटी पर खरा उतरा है ये भारत के समिधान की ही महानता है कि दुनिया के अंदर आधनिक लोकतंत्र के रूप में अपने आपको स्थापित करने वाले तमाम वे देश जो अपने को आज की विवस्ता के अनुसार सबसे प्रगतिसील मानते हैं उन देशों ने लंबे समय तक लिंग भेत का अधार पर मैलाओं को मतादिकार से बंचित किया था तमाम दबी कुछली परंपराओं को समाज और राष्ट की मुख्यधारा से अलग किया था लेकिन भारत दुनिया का वदेश है जिसने समिधान लागू करने के साथ ही इस बात को भी सुनिशित किया था कि भारत के अंदर लिंक के आधार पर जाती मत मजब छेत्र के आधार पर किसी भी प्रकार का कोई भेद भाव नहीं होगा और भारत के हर वयस्क मत दाता को अपना मत अधिकार करने भारत के अंदर एक सरकार बनाने के लिए पूरा अधिकार दिया यह भारत के समिधान के कारण भारत का हर नागरिक आज देश की सरकार को बनाने में उसका हिसेदार बना हुआ है हमारा समिधान अनेव उपलब्धियों से भरा हुआ है और इसीलिए उन उपलब्धियों को ध्यान मे रखते भे अगर समिधान हमें अदिकार देता है तो हमारे कर्तप्यों के प्रतिभी हम सब को आगरही बनाता है आदर्णी प्रधान मंत्री जी ने उसी बात के लिए आउभान किया कि जब देश दोजार बाईस में अपनी आजादी का उमडित महत्सोव ना रहा था तो सम्डित महत्सोव वर्स में उन्हुने देश वाष्यों का आउभान क्या था की आगामी 25 वरस की एक ब्यापक कार युजना को ले करके हमें आगे बढ़ना होगा इन 25 वरसों में हम कैसा भारत चाते हैं यह हम सब के संकल्प को जमिनी धनाता पर उतारने के 25 वरसों में अगर हम सब अगर अपने कर्टप्टियों का इमानदारी पुरवक निर्वहन करते हैं तो 2047 आने पर भारत दुनिया के विक्सित देशों की सिरिंखला में खड़ा होगा जहां पर हर भारतवासी नकेवल अपने देश और अपनी प्राचीन विरासत पर गौरव के अन्भूत कर पाएगा वलकि वह अपनी वर्तमान को सुखत और सुन्दर बनाने के साथ ही अपने भौश्यकों भी उत्माही उज्वल बनाने के लिए प्रदी पूरित है आश्वानित होगा आजादी के अम्रित महत्सो वर्स में जो संकल्प था आज यह वर्स देश की सम्मिधान को लागू करने का अम्रित महत्सो है इस अम्रित महत्सो वर्स पर जब देश का सम्मिधान लागू हुआ था हम सब को इस बारे में ध्यान रखना होगा कि सम्मिधान हमारा स्रोपरी ह और समिधान हमें एक ही बात के लिए अग्रही मनाता है कि हम सब का जो भी कारे हो वा देश के लिए हो हर काम देश के नाम अगर हम देश के प्रती अपने इस दुनिया के सबसे प्राचीनतम राष्ट के प्रती अपने सर्धा और सम्मान के भाव को ब्यक्त करते हैं अपने आपको सुरक्षित महसूस करेगा आजादी का अमरित महत्सों के उपरान आज हमें भारत के सम्विधान को लागू करने के अमरित महत्सों वर्ष में भी सेभागी बनने का उसर प्राप्त हुआ है और ये दोनों एक साथ अगर चलेंगे तो देश की सम्विधान की रक्सा और सम्विधान के अनसार अपने कर्टप्यों का निर्वहन करके हम लोग अपने आजादी को भी चुड़े बनाई रक सकते हैं और भारत को दुनिया की एक सबसे बड़ी ताकत की रुप में स्थापित करने में अपना योगदान दे पाएंगे मैं एक बार फिर से भारत माता की उन्महान सपूतों को जिन्होंने देश के सम्विधान को बनाने में अपना योगदान किया राश्पिता महत्मा गांधी के नित्रत्व में चला आजादी का अंदुलन और आजादी के बाद जब देश अपने सम्विधान निर्माण के लागे वढ़ा था जो एक नाम सब के महों पर आया था सरुमानत मतिसे जिन्हों ने उस नाम का चैन किया था वो नाम था डॉक्टर राजिंदर प्रसाद जी का राजिंदर प्रसाद जी ने देश के सम्विधान को सभी सम्विधान विदों स्वतंतरता संगाम सेनानियों और विसेसक्यों के साथ मिल करके जो सुरूप प्रदान करने में और उसकी विबिन बैटकों में तमाद परकार के मत्भिन्नता के बाब जो सरवानमती बनाने का प्रियास किया वबिनंदनियर रहा और उन सभी विसेसक्यों के अमसार भारत के सम्विधान को लिफिबद्ध करके उसकी डाट तयार करके वरतमान सुरूप में देने का स्थ्रे भारत के उसमहान सपूत पाबा साथ डप्टर भीम राओं बेट कर जैसे महापूरूसों को दिया जाता है और इन महापूरूसों ने जिस पत्परता के साथ जिस पर्थिबदता के साथ अपने दाहित्व का निर्वहन किया वहम सब के लिए उनकरने है नई सौसर पर भारत माता के उन महान सपूतों को जिन्होंने अपना सर्वसों देश के आजादी के लिए समर्पित किया और महान सम्मिधान विदों स्वतंतरता संग्राम सेनानियों को इस आउसर पर नमन करते हुए उने प्रदेश वास्यों को पिछत्तर वें कड़तंतर दिवस के उसर पर अपनी हिर्दै से बदाई देता हूँ अपनी सुपकामना ही देता हूँ धन्यवाद जैहिन